नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हिंदू माइथोलॉजी के अनुसार हमें ये जो जन्म मिला है ये चौरासी लाख योनियों के बाद मिला है, मतलब चौरासी लाख जीवन के बाद हमें ये मनुष्य जीवन मिला है और हम इसे ऐसे ही बर्बाद नहीं कर सकते हैं कि किसी की गुलामी करते हुए। गुलामी शब्द सही तो नहीं है, लेकिन मुझे जो महसूस होता है कि कोई बोले तो बैठो, कोई बोले तो उठो, कोई बोले कि घर जाओ तो घर जाना है, कोई बोले तो मत जाओ तो नहीं जाना है। इतनी अगर बंदिशें हैं तो इसे गुलामी ही कहेंगे, बंधुआ मजदूरी ही कहते हैं। एक कहानी मैंने कहीं देखा था कि दो तरह के शेर होते हैं, एक होता है जंगल का शेर, एक होता है सर्कस का शेर। तो सर्कस के शेर की बात यह होती है कि उसे समय पे खाना मिल जाता है, लेकिन एक रिंग मास्टर होता है, वो रिंग मास्टर उसे बोलता है बैठने के लिए तो वो बैठता है, वो उठने के लिए बोलता है तो उठता है, वो उसे कलाबाजियाँ दिखाने बोलता है तो वो कलाबाजी दिखाता है, अपने मन से वो कुछ नहीं कर सकता है। और दूसरा होता है जंगल का शेर, जिसे कभी-कभी भूखा रहना पड़ जाता है, लेकिन वो अपने हिसाब से जीता है, एक राजा की तरह बन के जीता है। कहना है कि ये जीवन जो हमें मिला है ये बहुत ही महत्वपूर्ण जीवन है, इसे हम एवरेज बन के नहीं बर्बाद कर सकते हैं। और अक्सर मैं यही कहता हूँ कि थोड़ा सा कदम निकालिए, एक कदम बस बाहर स्टार्ट तो कीजिए, देखिए अपने आप रास्ता मिल जाएगा। हम वहीं बैठे-बैठे कैलकुलेट करते रहते हैं। एक बड़ी अच्छी शायरी है कि पूरी ज़िंदगी दो लफ्ज़ों में ही निकल गई, आधी आस में निकल गई और आधी कास में निकल गई। बड़ी डीप है मतलब इसका कि आस में कि ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, आधी ज़िंदगी उसमें निकल गई और आधी काश में निकल गई कि काश कर लिया होता, जो दिमाग में आया था वो काश ये कदम उठा लिया होता। तो आस और काश के चक्कर में ज़िंदगी ना निकल जाए, इसीलिए कदम निकालिए। हो सकता है ठोकरें मिलती हैं, लेकिन सफलता भी मिलती है उन्हीं को। एक, एक और लाइन है इस पे कि मिल जाएगी मंजिल भटक कर ही सही, मिल जाएगी मंजिल भटक कर ही सही, गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। और मैंने देखा है अपने जीवन में, अभी तक तो जीवन में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन जितना भी है उस पर मैंने ज़रूर ये पाया है कि जिस चीज़ के लिए हम कदम निकाल लेते हैं, जिस चीज़ के लिए हम आगे बढ़ जाते हैं, रास्ता अपने आप बनने लगता है। बस मुश्किल तभी तक है जब तक हम हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं, जब तक, और हिम्मत भी क्यों नहीं कर पा रहे हैं, हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आना चाहते हैं। पढ़ाई को लेके मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, अल्टीमेट एम आपका जीवन का कुछ भी हो, पैसा कमाना हो, सिविल सर्विसेज में आना हो, किसी का एम होगा कि मुझे बिजनेस में होना है। ऐसा नहीं है कि सिविल सर्विसेज ही सब कुछ अल्टीमेट एम है। किसी को हो, किसी का एम ये भी हो सकता है कि मुझे जीवन में पैसा कमाना है, धीरू भाई अंबानी के रिकॉर्ड को तोड़ना है, मुकेश भाई अंबानी के रिकॉर्ड को तोड़ना है, तो वो हम तब कर सकते हैं जब हम कदम तो निकालें। धीरू भाई अंबानी एक पेट्रोल पंप पे काम करते थे, वहाँ से उन्होंने एक सपना देखा, एक ड्रीम देखा। ऐसा तो नहीं था कि ऑटोमेटिक उनको एक, एक दिन रात में बादल गरजा, बिजली चमकी और उन्हें सफलता मिल गई।
उन्होंने वो सोचा अपने दिमाग में कि मुझे ये चीज़ पाना है और धीरे धीरे रास्ता बनता गया। अक्सर सबके जीवन में यही होता है कि हमें पहले दिमाग में पहले यहाँ से जीतना है। एक बड़ी फेमस लाइन है कि कोई भी सफलता दो बार प्राप्त होती है। सबसे पहले जीव आपके दिमाग में प्राप्त होती है, फिर उसके बाद आपके जीवन में प्राप्त होती है। पहले आप यहाँ तो जीतिए। आपने यही बाउंडेशन लगा रखा है कि नहीं, काश कर लिया होता, काश कर लिया होता, मेरे साथ नहीं हो सकता। और एक और जो मैंने सबसे ज़्यादा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा स्टूडेंट से इंटरेक्ट कर रहा हूँ आजकल, तो मैंने यही पाया कि ज़्यादातर लोग यही, बच्चे यही बोलते हैं कि मेरे साथ जो कंडीशन है सर वो डिफरेंट है, मेरे साथ ये परेशानी है, मेरे साथ ये तकलीफ़ है, मेरे साथ ये तकलीफ़, और ये सभी बोलते हैं। तो बात वही है, या तो एक्सक्यूज़ दे दीजिए या तो एग्जीक्यूट कर लीजिए, क्योंकि जो लोग एग्जीक्यूट करते हैं उन्हें एक्सक्यूज़ देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, और जो लोग एक्सक्यूज़ देते हैं उन्हें एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो जो लोग एक्सक्यूज़ देना चाहते हैं जीवन में, एक्सक्यूज़ बनाना चाहते हैं जीवन में, वो यही कर सकते हैं कि अच्छा एक्सक्यूज़ बना लीजिए, क्योंकि हर असफलता को छुपाने के लिए एक एक्सक्यूज़ सबके पास रेडी रहता है। अभी रिसेंटली मैंने एक फिल्म देखा, ट्वेल्थ फेल, बहुत अच्छी कहानी है उसमें। उसमें यही बताया कि उनके पास किताबें खरीदने के पैसे नहीं थे। एक आईपीएस की रियल स्टोरी है। वो आटा चक्की में काम किया उन्होंने, टॉयलेट साफ़ किया कि वो किताबें खरीद सकें और वो रह सकें। तो जो भी लिमिटेशन है, जो भी आपके साथ जो डिफरेंट सिचुएशन है, वो आपने एक एक्सक्यूज़ बना रखा है अपने आप को कंफर्ट जोन में ले जाने के लिए कि मैं अगर इस जगह पे हूँ तो मेरे साथ सिचुएशन अलग है। और मैं ये कह रहा हूँ कि मैं जितने बच्चों से मिलता हूँ जो कि असफल हैं, सब यही लाइन बोलते हैं कि मेरे साथ सिचुएशन अलग है। तो आप उससे बाहर आइए, बार बार अपने आप को आप बोल सकते हैं कि नहीं मेरे साथ सिचुएशन अलग है, लेकिन ये जीवन लंबा है। हर बार आप अपने आप को संतावना दे सकते हैं कि मेरी सिचुएशन अलग है इसलिए मैं नहीं कर पा रहा था, लेकिन कब तक आप अपने आप को बेवकूफ़ बनाइएगा। इसलिए कदम निकालिए, कुछ ऐसा कीजिए कि कुछ इस कदर निभाओ अपने किरदार को कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे। तो इतना अच्छा करके जाइए जीवन में, कुछ भी एम हो, मैं नहीं कहता हूँ सिविल सर्विसेज ही एम होना चाहिए सबका, आपका कुछ भी एम हो सकता है। आपका एम हो सकता है कि मैं मर्सिडीज ऑडी कार में घूमूं, मेरे पास एक अपना बंगला होना चाहिए, ये भी एम हो सकता है। और ऐसा नहीं है कि सफल वही है जो सिविल सर्विसेज क्वालिफाई कर रहा है। आप किसी भी क्षेत्र में सफल हैं तो आप सफल हैं। आपसे पहले जंग जीतिए कि मुझे ये चीज़ करना है, अपने दिमाग में वो जंग जीतिए कि मुझे ये चीज़ पाना ही पाना है। उसके बाद देखिए आपके आप अपने आप रास्ता मिलते जाएगा। लेकिन तब तक आपको रास्ता नहीं मिलेगा जब तक आप अपने आप को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे, संतावना देते रहेंगे कि मेरे साथ सिचुएशन अलग है, मेरे साथ ये कठिनाई है, मेरे पास पैसों की कमी है, तब तक आप परेशान रहेंगे। चलिए तो एक कदम निकालिए, ज़रूर सफलता मिलेगी।